Showbiz की दुनिया के चमकते हुए कई ऐसे चेहरे हैं जिन्होंने इस चमचमाती हुई दुनिया के भीतर का गहरा अंधेरा देखा है। कभी घर घर में मशहूर तो कभी गुमनाम होने के लिए मजबूर। इन चेहरों में से एक फेमस चेहरा है rashmi desai का। टीवी के जरिए घर घर में फेमस हुई rashmi desai को कौन नहीं जानता, लेकिन क्या आपको ये पता है कि ग्लैमरस सी लाइफ जीने वाली Actress ने ग्लैमर की इस दुनिया का काला सच देखा है और लंबे समय के बाद Actress का दर्द छलका है। अपने प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ पर रश्मि ने हाल ही में कई सारे खुलासे किए हैं, जिसमें तलाक से लेकर कर्ज तक का दर्दनाक किस्सा शामिल है। rashmi desai 2 दशक से भी ज्यादा एंटरटेनमेंट इंडस्ट्री का हिस्सा हैं और असमिया से लेकर भोजपुरी व हिंदी फिल्मों तक कर चुकी हैं, लेकिन उन्हें पहचान टीवी शो उतरन से मिली थी, जिसमें उन्होंने तपस्या के किरदार में पसंद किया गया। लेकिन rashmi desai ने प्रोफेशनल लाइफ में जितनी तरक्की देखी है, उससे ज़्यादा दुख उनकी निजी जिंदगी में रहे हैं। rashmi desai ने एक्टर नंदीश संधू से शादी की थी, पर यह शादी सिर्फ 5 साल में ही टूट गई। उसके बाद rashmi desai कंगाल हो गई, करोड़ों रुपए का कर्ज हो गया और सड़क पर अपनी गाड़ी में रहने को मजबूर थी। rashmi desai ने हाल ही में पारस छाबड़ा के पॉडकास्ट में अपनी जिंदगी के इस दर्दनाक दौर के बारे में बात की। रश्मि को उतरन ने घर घर मशहूर कर दिया था और इसी शो के सेट पर उनकी नंदिश संधू से मुलाकात हुई थी। कुछ साल डेट करने के बाद उन्होंने 2011 में शादी कर ली थी, लेकिन 5 साल बाद ये रिश्ता टूट गया। rashmi desai ने बताया कि नंदिश संधू से शादी के बाद उनकी जिंदगी एकदम से बदल गई। उनके और नंदिश के बीच खटपट शुरू हो गई थी। एक तरफ रिश्ता खराब हो रहा था तो वहीं दूसरी तरफ उन पर करोड़ों रुपए का कर्ज हो गया था। रश्मि ने बताया कि वो 3.25 करोड़ रुपए के कर्ज में डूब गई थी। उन्होंने घर खरीदा था जिसका उन पर 2.5 करोड़ का लोन था। उन्होंने सब कुछ खो दिया था। rashmi desai ने आगे बताया कि वो जिस शो में वो काम कर रही थी वो अचानक से बंद हो गया और वो सड़क पर आ गई। वो 20 रुपये में वो खाना खाती थी जो रिक्शे वाले खाते थे। रश्मि ने बताया कि उनका तलाक हो गया था और घर वालों को भी उनके फैसले गलत लगते थे। हालत इतनी खराब हो गई थी कि उन्हें सड़क पर गाड़ी में दिन गुजारने पड़े। वो टेंशन और डिप्रेशन में रहने लगी, जिसके कारण उन्हें एक बीमारी भी हो गई थी। rashmi desai ने आगे बताया कि इस बीमारी के कारण उनका वजन काफी बढ़ गया और बाल भी झड़ने लगे। बड़े वजन के कारण उनका लुक खराब हो गया और उन्हें खूब बुरा भला कहा जाता था। उन्हें लगने लगा था कि ऐसी जिंदगी से तो मर जाना अच्छा है। लेकिन rashmi desai सभी मुश्किलों को पार कर सारे दर्द झेल कर दोबारा उठ खड़ी हुई और अच्छी लाइफ जी रही हैं। rashmi desai की लाइफ से जुड़े इस किस्से पर आपका क्या कहना है, हमें कमेंट सेक्शन में बताएं और एंटरटेनमेंट वर्ल्ड अपडेट के लिए देखते रहिए NN Bollywood and News Nation Digital. Thank you for watching.
News nation अब व्हाट्सएप पर। खबरों के ताजा अपडेट के लिए न्यूज नेशन के इस QR code को स्कैन करें।